दिल्ली पुलिस के लिए घरों की चोरी की घटना सबसे बड़ी सिरदर्दी बनी हुई है। दिल्ली पुलिस के आंकड़े बताते हैं कि दिल्ली में हर दिन घर, दुकान व अन्य जगहों पर 311 चोरियां होती हैं।
साउथ दिल्ली में लगातार तीन घरों में चोरी की घटना सामने आई है। पहली घटना डिफेंस कॉलोनी की, जबकि दूसरी घटना फिलहाल तीनों मामलों की पुलिस जांच कर रही है। पहला मामला डिफेंस कॉलोनी इलाके की है, जहां पर एक होटल में आयोजित शादी समारोह से दुल्हन की मां का बैग चोरी हो गया। पर्स में करीब साढ़े पाँच लाख नकदी और लाखों के गहने और मोबाइल थे। पीड़िता प्रवीण कौर अपने परिवार के साथ अरावली अपार्टमेंट में रहती हैं। वह दिल्ली के सरकारी स्कूल से रिटायर्ड शिक्षिका हैं। 19 नवंबर को उनकी बेटी का विवाह था। होटल अफ्रीका एवेन्यू में शादी का समारोह रखा गया था। शादी के दौरान वह अपनी बेटी और दामाद को आशीर्वाद देने लगी और अपना बैग कुर्सी पर रख दिया। एक से दो मिनट के अंदर वापस लौटी तो देखा कि बैग गायब है। सोमवार को पुलिस ने चोरी का मामला दर्ज किया। फिलहाल पुलिस को सीसीटीवी फुटेज में कुछ महिलाएं संदिग्ध दिखी हैं। उस फुटेज के आधार पर पुलिस महिलाओं की पहचान करने में जुटी है। दूसरी घटना सरोजनी नगर इलाके की है, जहां पर रक्षा मंत्रालय में कार्यकर्ता एम मारदानी रहती हैं। सोमवार को वह अपने दफ्तर गई हुई थी और उनकी बेटी मीनू क्लास करने के लिए गई थी। उनकी बेटी जब क्लास कर लौटी तो देखा कि उनके घर का ताला टूटा पड़ा है और नकदी और आभूषण व महंगे मोबाइल फोन गायब हैं।
जांच करने पर पता चला है कि लाखों रुपए के गहने, दो एस यूएस डॉलर, चांदी के सिक्के और पैंतीस हजार नकदी गायब है। फिलहाल दिल्ली पुलिस परिवार की शिकायत पर मामला दर्ज कर जांच करने में जुटी है। मैं शाहनवाज खान, कैमरा पर्सन शिवा के साथ Arrive 24 news, Delhi.
आज बुधवार सुबह 22 नवंबर को उत्तर प्रदेश नगर पालिकाओं, नगर निकायों और नगर परिषदों के चुनाव का पहले चरण का मतदान हो रहा है। पहले चरण में 24 जिलों में मतदान हो रहा है, जिसमें से उत्तर प्रदेश के सीएम योगी आदित्यनाथ का पूर्व संसदीय क्षेत्र गोरखपुर भी शामिल है।
मतदान सुबह साढ़े सात बजे शुरू हुआ। पहले चरण में जिन जिलों में मतदान हो रहा है, उनमें राज्य के वरिष्ठ बीजेपी नेता मुरली मनोहर जोशी का संसदीय क्षेत्र कानपुर समेत पहले चरण में बिजनौर, हाथरस, आगरा, हमीरपुर, प्रतापगढ़, अमेठी, गोंडा, फैजाबाद, बस्ती, सोनभद्र और हापुड़ इत्यादि जिले शामिल हैं। राज्य में कुल 16 नगर निगमों, एक सौ अट्ठानवे नगर पालिकाओं और 438 नगर पंचायतों के चुनाव होने हैं। लगातार अपडेट रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें ताकि हम आप तक पहुंचा सके पहचान सच्चाई की। मैं अंशिका सिंह, बने रहिए Arrive 24 news के साथ।
योगी सरकार ने अपने अभी तक के कार्यकाल में अयोध्या को बहुत ज़्यादा तवज्जो दी है। खुद सीएम कई बार अयोध्या के दौरे पर जा चुके हैं। अब देखना यह है कि इन निकाय चुनाव के अंदर बीजेपी कैसा प्रदर्शन करती है। कैमरा पर्सन शिवा के साथ मैं फरहान अब्दुल्ला, Arrive 24 news, नई दिल्ली।
नई दिल्ली जीएसटी रिटर्न की प्रक्रिया को आसान बनाने की दिशा में सरकार ने बड़ा कदम उठाया है। जीएसटी रिटर्न की प्रक्रिया को आसान बनाने की दिशा में सरकार ने बड़े कदम उठाए हैं। केंद्र ने जीएसटी नेटवर्क के चेयरमैन अजय भूषण पांडे के नेतृत्व में 10 सदस्यों की कमेटी का गठन उठाया है। कमेटी चालू वित्त वर्ष के लिए रिटर्न से जुड़े नियम, कानून व प्रारूप में किसी तरह के बदलाव की जरूरत को लेकर सुझाव देगी। कमेटी को अपनी रिपोर्ट्स 15 दिसंबर तक दाखिल करनी होगी। समिति में गुजरात, कर्नाटक, पंजाब और आंध्र प्रदेश के कर आयुक्त शामिल किए गए हैं और अन्य संबंध पक्षों से चर्चा भी करी जाएगी। इसके पीछे हमारा प्रयास रहेगा। व्यापारियों को बिक्री रिटर्न के साथ अंतरिम व्यवस्था के तहत जीएसटी आर थ्री भी भरना होगा। मैं सदफ खान, कैमरा पर्सन शिवा के साथ Arrive24news, दिल्ली।